नमस्कार आणा न्यूस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ वर्षा राय चले रुख करते उतर प्रदेश की दस बड़ी खबरों की ओर केंद्री मंत्री जनरल वीके सिंग अम्रोहा में आयोज़त गरीब कल्यान समेलर में पहुचे ये कारिकरम जिले के दयानन्द इंटर कॉलेज में आयोज़त किया गया था इस कारिक्रम में गरीब कल्यान योजना के लाबार्टियों को प्रमान पत्र दिया गया इस दोरान केंद्र मंत्री ने कहा कि पहले लोगों को योजनाओं का लाब नहीं मिल सकाता था और अब लाबार्टियों के खाते में समय से पैसे चले जाते हैं यूपी में बेरोजगारी पर प्रिशासन ने बड़ा फैसला लिया है इसी क्रम में वित्मंत्री सुरेश खन्ना ने ट्वीट करते हुए सरकार के इस कदम की जानकारी दी वित्मंत्री ने ट्वीट करके बताया कि यूपी पुलिस में 45,000 पदों पर भरती होगी जिसके ये चायन बोट से भरती के लिए मंजूरी ले ली गई है समाजवादी पाटे के नेता आजम खान की रेगुलर बेल पर सुनवाई के बाद पोट ने फैसला सुरक्षत रख लिया है ये सुनवाई आरपिय स्कूल की बिल्डिंग के फरजी सर्टिफिकेट के मामले में MP MLA कोट में हुई जिसमें आजम खान की रेगुलर बेल पर सुनवाई के बाद पोट ने आदेश डिजर्व कर लिया है उनव में विश्वर रक्तदान दिवस्त की मौके पर इंडिन रेट क्रॉस सुसाइटी ने रक्तदान शिवर कायोजन किया इस कारिकरम का उदगाटन सांसद साक्षी महराज ने फीता काट कर किया इसके साथी सांसद ने रक्तदान करने आये लोगों में फल और जूस बाटे और रक्तदान करने वालों को प्रमांट पत्र भी दिया साथी साक्षी महराज ने लोगों से आगे आकर रक्तदान करने की अपील भी की पासगंज जनपद में डियाईजी दीपक कुमार और स्पी रोहन प्रमोद बोत्रे की मौजूदगी में शांती समिती बैठक का आयोजन किया गया इस बैठक के दौरान डियाईजी ने लोगों से नगर में शांती का महौल बनाए रखने की अपील की साथ ही कहा कि यदि कोई भी ब्यक्ती भड़काओ पोस्ट या महौल को बिगारने की कोशिश करेगा तो उसके विरुत कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी उन्नाव में एक चलती हुई कार में आग लगने के बाद अफ्रा तफ्री मच गई कानको लखनाव हाईवे पर चलती कार में आग लगने पर सवारी कर रहे लोगों ने कार से कुद कर अपनी जान बचाई ये घटना उन्नाव के गंगा घाट कोट वाली शेतर की बताई जा रही है मथुरा के एक सी एंजी पंप के गुदाब में भीशन आग लगने से लाके में दहशत का महौल बन गया हालांकि आग लगने का कारण सपष्ट नहीं हो पाया है ये घटना कोसी कला थाना शेतर के एक ओटवन की है जहां सूचना मलने के बाद मौके पर पहुंची दमकल विभाग की टीम ने कड़ी मशक्त के बाद आग पर काबू पाया प्रताबगड में नवोदे विध्याले में भीशरनाग लग गई जिसमें रज्जाई, गद्दे, ड्रेस समेत लाखों की किताबे जलकर राख हो गई ये घटना जेटवारा थाने के नरायन पुर स्थित नवोदे विध्याले का है जहां मौके पर पहुंची दमकल विभाग ने आग पर काबू पाया बिजनौर के अफजलगर्शेत्र में डाइरिया से एक सपता में तीन लोगों की मौत स्वास्त विभाग में अलर्ट जारी कर दिया गया है सूचना पर पहुंची स्वास्त विभाग की टीम ने जांच परताल की इसी दोरान चिकित्सा प्रभारी सर्वेश नराला ने बताया कि गाओं में चिकित्सा शिवर का आयोजन किया गया है जिसमें लगभग पचास लोगों से अधिक को दवाईयां दी गई और जांच कराई गई है प्रावस्ती में पुलिस ने 15,000 के इनामी अपराधी को गिरफतार कर लिया है आरोपी कई दिनों से फराट चल रहा था जिसे जिला पुलिस ने गुलिरा नहर पुल्स से गिरफतार किया है ये घटना सिर्सिया के बालनपुर बस्तंतपुर का है